कवीता अपने माता पिता की बहुत लाडली थी, तीन बड़े भायों की बेहन थी, कोई भी चीज मागने पर उसी वक्त सामने हाजीर हो जाती, पूरे घर में रॉप था उसका, पूरे परिवार और नौकरों पर राजकुमारी की तरह हुक में चलाती थी कवीता, स्कुल में भी पूरा रॉप था उसका, बड़े घर की लाडली जो थी वो, ऐसे ही उसने कॉलेज में दाखिला लिया, उसके ठाट बाट बड़ी गाड़ी में आना जाना हर दिन नया फैशन देखकर हर कोई उससे दोस्ती करना चाहता था, थोरी ही दिनों में उसके बहुत से दोस्त बन गए, पूरे कॉलेज में उसकी अपनी ही एक पहचान थी, इन दिनों उसके घर एक रिष्टा आया, खांदानी लोग थे और पापा की पुरानी जान पहचान थी उनके साथ, कवीता के साथ कोई जबदस्ती नहीं थी, पर कवीता ने फिर भी हा कर दी, क्योंकि वो अपने परिवार से बहुत प्यार करती थी, वो जानती थी कि वो लोग उसका अच्छा ही सोचेंगे, लड़के का नाम राज था, राज काफी पढ़ा लिखा और समझदा लड़का था, ससुराल वाले भी बहुत अच्छे थे, ससुराल में कवीता की जगा वैसी ही थी, जैसे की माइके में, कोई भी कार ये कवीता की सहला की बीना नहीं होता था, सबकी लाड़ली बहु बन गई थी वो, फिर उसके घर एक बेटे का जन्म हुआ, राहुल कवीता को जान से प्यारा था, पोता पाकर ससुराल वाले तो फूले नहीं समाते थे, कवीता कवी कभी स सोचती कि उसकी किसमत कितनी अच्छी है, उसका हर अपना उसे कितना प्यार करता है, चाहे जीवन में कैसा भी समय आए, मेरे अपने हमेशा में साथ है, मैं कभी अकेली नहीं हो सकती, कितनी खुश किसमत हूं मैं, पर शायद कवीता की खुश्यों को उसकी अपनी ही नजर लग गई थी, एक दिन वो माई के जाने की जीत कर बैठी, राज को बहुत काम था, लेकिन वो फिर भी उसे ले गया, रास्ते में उनकी गारी अन्य गारी से टकरा गई, कवीता, राज और राहुल बहुत बुरी तरह से जख्मीर हो गय, काफी दिनों के इलाज के बाद, र पूरी तरह ठीक ना हो सकी, सर पर चोट लगने के कारण, वो अपनी आखों की रोशनी खो बैठी, अब कवीता की किस्मत जैसे उल्टे पाउं चलने लगी, माई के वाले कुछ दिनों तक उससे मिलने आते रहे, फिर कभी कवार फोन ही करके पूछ लेते, कि अब कैसी हो, धीरे धीरे ये सिलसीला भी कम हो गया, सस्रॉल वालों की सहान्य भूती भी कम होने लगी, घर में किसी को पास बैठने के लिए कहती, तो जवाब मिलता, बहुत काम है, अब तुम भी हाथ नहीं बटा सकती, राज भी चिरचीरा हो गया था, बहुत राहुल, बस राहुली उसके साथ, जिसके साथ हसते खेलते उसका वक्त गुजरता, एक दिन कवीता के हाथ से कुछ समान गिर गया, जिसकी वज़से राहुल को हलकी सी चोट लग गई, कवीता के साथ ससुर्ण ने राहुल को उससे अलग कर दिया, कि कहीं उसके ना देखनी की वज़से बच्चे कोई नुकसान ना हो जाया कवीता अंदर से तुट चुकी थी एक दिन उसने सब के सामने माईके जानी की इक्छा रखी तो राज उसे तुरंद माईके छोड़ाया जैसे कि वो भी यही चाहता था लेकिन राहूर को उसके साथ नहीं भेजा गया कवीता कभी राहूर से दूर नहीं रही थी पर अपनी कमी के कारण उसने ज्यादा बहस नहीं की है कवीता को लगा कि वो तीण-चार दिन वहां रहीगी ती थोड़ा हवा पानी बदल जाएगा क्योंकि वो कितने दिनों से कहमी बाहर नहीं गए थी घर वाले भी इतने दिनों बाद उसे देखकर कितने खुश होंगे कवीता के घर पहुशने पर सब लोग बहुत खुश हुए खाने में सब कुछ कवीता की पसंद का ही बना था उसने अपने मम्मी पापा और भाई भावियों से दिल खोल कर बाते की उनकी छोटे-छोटे बच्चे भी बुवा के साथ घूर मिल गये थे रात को सोने के वक्त जब वो कपरे बदलने लगी तो उसे पता चला कि उसका बैक तो बहुत भड़ा हुआ था वो सब समझ गई वो बहुत उदास हो गई कुछ दीनों तक तो सब ठीक रहा फिजैसे सब बदलने लगा सब का वेवार बदल रहा था वो लोग जैसे ठक चुके थे उससे सब लोग घुमा फिरा कर पुछने लगे कि राज कब आ रहा है उसे ले जाने वो बहाना बना देती जबकि वो जानती थी कि उस घर में अब उसके लिए कोई जगा नहीं कवीता से चलते वक्त कुछ ना कुछ नुकसान हो जाता थोरी बहुत टोकटा की उसे सुनाई देती वो टाल देती एक दिन उसके हाथ से लगकर एक किम्ती फूलदान तूट गया छोटी भावी ने बहुत हंगावा मचाया कवीता के माता पिता रोज रोज की जमिलों से तंग आ गय थे उन्होंने राज को खुद से फोन कर दिया राज कवीता को अपने घर ले गया कवीता को अपने परिवार वालों से ये उमीद ना थी जिस कवीता के कहे भी न घर में एक पत्ता भी नहीं ही उता था उस घर के लिए वो अब बोज बन चुकी थी राज के साथ सस्राल आते वक्त वो बहुत खुश थी क्योंकि वो अपने घर जा रहे थी अपने जीगर के टुकरे राहूल के पास प्रंतु ये खुशी भी उसके कुछ पल की ही थी सारों बंदबस्त पहले ही किया हुआ था कवीता को सीधे उपर वाले कमने में बहुचा दिया गया राहूल से दोर रहने की सक्त चितावनी दी गए एक कामवाली लता को उसकी जीमेदारी सौपी गई जो उसके खाने पहने जैसी जरुतों का ध्यान रखती कवीता जादा तर चुप ही रहती कभी कभी कामवाली लता से थोरा बत्या लेती उसके जरिये राहूल का पता चल जाता सबके लाडली बेटी और बहू सबके लिए लाडली से बोज बन चकी थी